अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग? आई होप कि आप सब लोग बिल्कुल ठीक होंगे और खैरियत से होंगे। तो मैं भी जा रही थी शॉपिंग करने के लिए, मुझे कुछ मेकअप का सामान चाहिए था, कुछ गिफ्ट्स लेने थे, तो लेक साइड मॉल जा रही थी। और Pakistan jane में अभी तीन चार दिन रहते थे, तो ये जो व्लॉग है ना, इसमें मैंने वही तीन चार दिन ही कवर किया और ये इतने बिज़ी थे, इतना कुछ हुआ इन तीन चार दिनों में, मेरा accident भी हो गया, तो बस इसीलिए मैं अपलोड नहीं कर सकी। एनीवेज़, अभी तो मैं खुशी खुशी जा रही थी शॉपिंग के लिए और एक दिन पहले मैं डॉक्टर के पास भी गई थी। मैंने बताया था ना कि डॉक्टर ने कहा था कि शायद दोबारा सर्जरी करनी होगी मेरी, तो अल्लाह का बहुत बहुत शुक्र है कि जो मेडिसिन्स डॉक्टर ने मुझे दी थी उसी से ही ठीक हो गया। आप सबकी दुआएं भी थीं, मेरी अम्मी ने भी बहुत दुआएं की हैं, तो अल्लाह का बहुत शुक्र है कि जाने से पहले दोबारा सर्जरी वाला जो मामला था ना, वो चैप्टर क्लोज़ हो गया है। बाकी Pakistan जाके ना मैं किसी अच्छी डॉक्टर को एक बार चेकअप करवा लूँगी। अभी मैं आ गई थी मेसिस, यहाँ पे ना हैंड बैग्स बहुत अच्छे मिलते हैं। वैसे तो टीजे मैक्स वगैरह पे भी कभी बहुत अच्छी वैरायटी मिल जाती है, लेकिन पिछले दिनों मैं गई थी तो मुझे कोई ख़ास पसंद नहीं आया वहाँ से, तो इसलिए मैंने सोचा कि यहाँ पे चेक कर लेती हूँ। तो यहाँ पे क्योंकि फ़्रेश होती हैं हर चीज़, थोड़ी एक्सपेंसिव होती है लेकिन आपको एटलीस्ट वैरायटी अच्छी मिलती है। लेकिन पता नहीं क्या था इस बार, आ, कोई भी अच्छी चीज़ ऐसी मिल नहीं रही थी। कभी होता ना कि आपका इरादा नहीं होता और आपको इतनी अच्छी चीज़ें मिल रही होती हैं कि आप ले लेते हो, और कभी जब आपको चाहिए हो चीज़ें तो जितना भी ढूंढ लो आपको वैसी चीज़ मिलती ही नहीं है। एनीवेज़, मैंने जो गिफ्ट लेने थे कुछ स्पेशल लोगों के लिए वो तो ले लिए थे, परफ्यूम लिया और हैंड बैग लिया। फिर मैंने सोचा कि अपने लिए भी कोई हैंड बैग देख लेती हूँ, लेकिन सीरियसली मुझे कोई भी अपने लिए ना इतना अच्छा नहीं लगा। असल में मेरे पास घर में भी बहुत अच्छा हैंड बैग रखा हुआ है पहले से, तो इसलिए मैं शायद चाह रही थी कि मैं ना ही लूँ। तो अच्छा हो गया कि मुझे कोई इतना ज़्यादा पसंद नहीं आया। तो ख़ैर उसके बाद मैंने अपने लिए कोई कंफर्टेबल से शूज़ भी लेने थे, जो कि आपको पता है कि मैं कुछ दिनों से देख रही हूँ। अब यहाँ पे आई हुई थी तो सोचा कि एक राउंड लगा लेती हूँ। तो शूज़ मुझे यहाँ पे एक बहुत पसंद आया, मैं अभी आपको दिखाती हूँ। जिस तरह के मैं चाह रही थी ना एग्जैक्ट वैसे ही थे, एलिगेंट और बहुत प्यारे कंफर्टेबल से। जब मैंने प्राइस चेक की तो टू हंड्रेड फिफ्टी सिक्स डॉलर्स के थे और टैक्स डाल के तो तकरीबन थ्री हंड्रेड डॉलर्स में पड़ जाते हैं मुझे, और पाकिस्तानी रुपीज़ में कन्वर्ट करो तो अराउंड वन लाख बनता है। तो मैं सोच रही थी इतने में तो Pakistan में पूरे ख़ानदान के शूज़ आ जाते हैं, तो मुझे क्या ज़रूरत है कि मैं इतने एक्सपेंसिव शूज़ लूँ। पसंद मुझे बहुत थे लेकिन मैंने नहीं लिए, और मैं इतनी महंगी चीज़ कभी भी अपने लिए नहीं लेती हूँ। इतने पैसों में तो इंसान बहुत कुछ कर सकता है। और खैर यहाँ पे वैरायटी तो बहुत ज़्यादा थी, मैंने एक दो शूज़ ट्राई भी किए, कंफर्टेबल भी थे, लेकिन जो भी मुझे पसंद आ रहे थे ना उनमें मेरा साइज़ ही नहीं था। और दिल ही दिल में ना मैं खुश हो रही थी कि अच्छा ही हुआ कि मुझे नहीं मिले शूज़ अपने लिए, आ, क्योंकि जब आपको कोई चीज़ बहुत ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती आप वो ले लेते हैं तो खुशी होती है आपको, लेकिन उससे ज़्यादा खुशी आपको तब होती है जब आप वो चीज़ नहीं लेते हैं, क्योंकि आपको होता है कि आप फ़िज़ूल खर्ची करने से बच गए हैं। मुझे तो सच में ऐसे फ़ील होता है, क्योंकि जब इंसान को ये चीज़ समझ में आ जाती है ना कि असल खुशी जो है वो चीज़ों में नहीं होती है, तो उन चीज़ों की फिर उतनी अहमियत भी नहीं रहती आपके लिए।
एनीवेज़ यहाँ से मैंने कुछ मेकअप का सामान लिया अपने लिए और स्किन केयर के लिए भी कुछ प्रोडक्ट्स लिए हैं जो कि आगे चल के इसी वीडियो में ही मैं आपको दिखाऊंगी, क्योंकि उस दिन तो मैं जब घर वापस गई मैंने कोई क्लिप ही नहीं लिया। एक्चुअली मेरा accident हो गया था और अल्लाह का शुक्र है कि बड़ा accident नहीं था, लेकिन गाड़ी को जो है ना नुकसान पहुंचा है। मैं तो बिल्कुल ठीक हूँ, अल्लाह का शुक्र है। और I was like कि ये क्या हो गया, काश ये ना होता। होता है ना, हम खुशी खुशी तैयारियां कर रहे होते हैं किसी चीज़ के लिए और फिर अचानक से कुछ बुरा हो जाए तो हम डाउन हो जाते हैं कि ये क्या हो गया, कि काश ये ना होता हमारे साथ। तो मैं भी थोड़ा लो फील कर रही थी, लेकिन फिर मैंने यही सोचा कि अल्लाह का बहुत शुक्र है कि किसी बड़े नुकसान से अल्लाह ने बचा लिया। इससे ज़्यादा भी हो सकता था लेकिन नहीं हुआ। तो अल्लाह का करम होता है ये कि अल्लाह ताला आपको किसी बड़े नुकसान से, किसी बड़ी आजमाइश से बचा के किसी छोटे नुकसान में डाल देते हैं, क्योंकि हम इंसान तो कुछ भी नहीं है, हम तो बेबस हैं, हमारा तो किसी चीज़ पे कोई इख्तियार ही नहीं है। लोगों के साथ बैठे बैठे इतना कुछ हो जाता है कि उनकी ज़िंदगी ही बदल जाती है। तो जब भी कुछ भी बुरा होना तो मैं तो इसी तरह से ही अपने आप को पॉजिटिव रखती हूँ कि इससे ज़्यादा भी हो सकता था। तो अल्लाह ने ये करम किया है कि किसी छोटी सी आजमाइश में डाला है जो कि वक्त गुजरने के साथ साथ हम भूल भी जाएंगे। तो सदका और ख़ैरात करने से भी ना आपकी मुश्किलें और परेशानियाँ टलती हैं, इस पर तो ईमान है मेरा। मैंने पता है एक दिन पहले ही अपनी सिस्टर से कहा था कि मैंने ट्रैवल करना है तो इसलिए आप ना सदका और ख़ैरात कर देना मेरी तरफ से। वैसे तो रूटीन में भी मैं ये सब चीज़ों का ख़्याल रखती हूँ, लेकिन कुछ स्पेशल इवेंट हो या इस तरह से कुछ हो तो भी मैं लाज़मी करवाती हूँ ये सब। और अल्लाह का बहुत बहुत करम हुआ कि कुछ बड़ा नुकसान नहीं हुआ और मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। बच्चे नहीं थे मेरे साथ उस टाइम, मैं अकेली थी गाड़ी में। खैर अभी हम लोग आ गए थे सैम्स क्लब। ये क्लिप मैंने दो दिन के बाद लिया था accident से। तो चॉकलेट्स एंड में ही लेनी होती हैं क्योंकि मेल्ट हो जाती हैं। तो वैसे तो गर्मी बहुत ज़्यादा है Pakistan में भी, बस अल्लाह करे खैर खैरियत से ये चॉकलेट्स भी पहुँचे और हम भी पहुँचे। और बाकी आप लोग बताइएगा क्या हो रहा है आजकल। यहाँ पे तो सब आपके सामने हैं, इतने दिनों से तैयारियाँ करें हम लोग और अब बस एक दिन रहता है और थोड़ा थोड़ा करते भी ना अच्छा खासा हो जाता है। हम आए तो थे यहाँ पे सिर्फ चॉकलेट्स लेने, लेकिन हैदर को था कि नहीं बच्चों के स्नैक्स भी साथ लेके जाओ, तो बस फिर इतनी सारी चीज़ें ले ली और ये सब जो है ना फिर कार्टन में डालेंगे क्योंकि बैग्स में तो जगह ही नहीं है। यहाँ से तो हम सीधे घर ही गए थे, कार्टन हमने सोचा कि बाद में लेंगे क्योंकि गर्मी इतनी ज़्यादा थी, चॉकलेट्स मेल्ट हो जाती हैं गाड़ी में। तो घर आई तो ये पैकेज मैंने ओपन किया, ये दो दिन से आया हुआ था, मैंने ऑर्डर की थी कुछ चीज़ें जो कि ट्रैवलिंग के लिए जो है ना यूज़फुल हैं। तो रास्ते में फिर मैं आपको दिखाऊंगी किस तरह से इनको यूज़ करना है, क्योंकि इतना लंबा सफ़र होना तो उसको आरामदेह बनाने के लिए ना कुछ चीज़ें चाहिए होती हैं। तो इंशाल्लाह ट्रैवलिंग हैक्स मैं आपके साथ शेयर करूँगी, हो सकता है नेक्स्ट वीडियो में शेयर करूँ क्योंकि वही होगी अब हमारी ट्रैवलिंग की। और ये वैसे फुट रेस्ट के लिए है, आप इसको हैंग कर देते हो आगे जो आपके ट्रे होता है और यहाँ पे अपने पाँव रखते हैं तो वो फिर होता है ना स्वेलिंग हो जाती है या फिर ब्लड सर्कुलेशन नहीं होती, तो इस तरह से कुछ चीज़ें हैं जो कि हेल्पफुल होती हैं। ये स्टेन रिमूवर पेन भी मैं हमेशा साथ रखती हूँ ट्रैवलिंग में, क्योंकि कपड़ों पे कभी कोई निशान वगैरह लग जाते हैं ना तो ये फिर जो है ना सब रिमूव कर देता है। और इसके अलावा आपको शॉपिंग भी दिखाती हूँ जो मैंने मॉल से की थी। कुछ मेकअप का सामान था और कुछ स्किन केयर की चीज़ें थी, तो ये सब चीज़ें थी जो मुझे ज़रूरी <laughs> चाहिए थी। और ट्रैवलिंग के लिए ना मैं लाज़मी लेती हूँ, ये ट्रैवल पैक्स आते हैं, इसमें हाइड्रेटिंग और मॉइस्चराइजिंग के लिए काफ़ी अच्छी चीज़ें मिल जाती हैं। इसके अलावा ये सीसी क्रीम ली थी मैंने, ये इट कॉस्मेटिक के लिए, क्योंकि शनैल के तो अब आनी ही बंद हो गई है। तो सनस्क्रीन ली मैंने, ये मैंने पहले भी यूज़ की हुई हैं चीज़ें सारी, तो ये मेरी फेवरेट चीज़ें हैं समझें। और सीसी क्रीम का ये है कि थोड़ी हैवी है, लेकिन उसको मॉइस्चराइज़र के साथ अगर अप्लाई करो ना तो फिर बैलेंस हो जाता है। बाकी कुछ सैम्पल्स वगैरह दिए थे उन्होंने, तो ये भी मैं साथ ज़रूर लेके जाती हूँ क्योंकि ट्रैवलिंग के लिए ना ये अच्छी रहती हैं छोटी छोटी चीज़ें। ये सब चीज़ें जब मैं यूज़ करूँगी ना तो फिर आपको इनका डिटेल रिव्यू भी दूँगी। बाकी आप लोग भी बताइएगा अगर किसी भी चीज़ के बारे में आपने मज़ीद जानना हो तो आप मुझे कमेंट करके कह सकते हैं। तो मेकअप का सामान सारा मैंने पैक कर लिया, वो रख दिया, जो मैंने साथ लेके जानी थी चीज़ें कैरी ऑन में वो मैंने अलग कर दी थी। और कैरी ऑन का भी आपको ना दिखाऊंगी कि क्या क्या चीज़ें मैंने रखी हैं। और यहाँ पे अब बस ज्वेलरी वगैरह अपनी सारी रख रही थी, तो ये छोटा सा केस है, बहुत अच्छा रहता है ट्रैवलिंग के लिए स्पेशली। तो रिंग्स वगैरह मुझे शौक़ होता है पहनने का, यहाँ पे तो भी काम वगैरह कर रही होती हूँ तो नहीं पहनती ज्वेलरी, लेकिन Pakistan में फिर यह है कि आपको ये सब करने का थोड़ा सा मौका मिल जाता है। लास्ट ईयर तो मैं काफ़ी सारी चीज़ें लेके गई थी, लेकिन गर्मी इतनी थी कि चीज़ें यूज़ ही नहीं हुई, तो इस बार इसलिए मैं लिमिटेड चीज़ें ही लेके जा रही हूँ। और यहाँ पे मैं आपको दिखा रही थी जो मेकअप मैंने कैरी ऑन में रखना है, तो ब्रशेज़ हैं, मेकअप स्पंजेस हैं, इस तरह की चीज़ें हैं जो कि मुझे निकालनी नहीं होंगी सिक्योरिटी चेक के लिए, क्योंकि लिक्विड नहीं रखा मैंने कोई भी कैरी ऑन में। और जो पर्सनल आइटम होता है ना उसमें मैं रखूँगी एक बैग जिसके अंदर जो भी लिक्विड्स होंगे, कोई मेडिसिन है या मेकअप से रिलेटेड कोई भी ग्लॉस वगैरह है, तो वो मैं उस पाउच में रखूँगी ताकि वही पाउच में निकालूँ, सिक्योरिटी ट्रे में रखूँ और मुझे ढूंढनी ना पड़े चीज़ें। यहाँ पे मैं अपना मेडिसिन बॉक्स फिल कर रही थी, इसके अंदर मैंने अपनी थायराइड की मेडिसिन, आयरन की टैबलेट जो कि डॉक्टर ने कहा कि मुझे डेली खानी है, वो सब रखी हैं। इसके अलावा टाइलेनॉल और इमोडियम जो भी मेडिसिन मुझे लगता है कि ज़रूरत हो सकती है उनकी, वो सब मैं इस मेडिसिन बॉक्स में डाल के तो अपने पर्स में रखूँगी। मुझे एक्जिमा भी है तो उसके लिए जो क्रीम मैं यूज़ करती हूँ वो मैंने ये लेंस का जो कंटेनर होता है ना इसके अंदर डाली है। और दूसरी साइड पे मैं हैंड मॉइस्चराइज़र रख दूँगी क्योंकि हाथ बहुत ड्राई हो जाते हैं। जब मैं वो क्रीम यूज़ करती हूँ ना तो उससे हाथ बिल्कुल ऐसे हो जाते हैं जैसे फ्लेकी हों। इसके अलावा मेकअप रिमूव करने के लिए और स्किन को एक्सफोलिएट करने के लिए ना मैंने कुछ वाइप्स वगैरह रखे हैं अपने कैरी ऑन बैग में। और ये जो आप देख रहे हैं ना पैक यहाँ पे, ये फुट सॉक्स हैं जो कि पाँव को बहुत ज़्यादा हाइड्रेट कर देती हैं, मॉइस्चराइज़ कर देती हैं। तो ये इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको यूज़ करके दिखाऊंगी।
तो जनाब कैरी ऑन बैग भी मेरा रेडी हो गया था। उसके बाद हम फेडेक्स आ गए थे क्योंकि टिकट्स के प्रिंट्स चाहिए थे। यहाँ पे वैसे तो ज़रूरत नहीं होती इन चीज़ों की, आप डायरेक्ट बोर्डिंग करवा लेते हैं, लेकिन Pakistan के लिए ये चाहिए होते हैं क्योंकि हम जब वापस आ रहे थे ना यहाँ पे Pakistan से, तो सिक्योरिटी वालों ने रोक लिया था कि हमें प्रिंट्स चाहिए। अब हैदर दिखा रहे थे हालांकि अपने ईमेल में, लेकिन उनको था कि नहीं हमें तो प्रिंट्स चाहिए होते हैं। तो इसलिए फिर हैदर ने कहा कि आप ये प्रिंट आउट लेते जाओ ताकि वहाँ पे कोई प्रॉब्लम ना हो। शुक्र है कि ये सारे बाहर के जो काम थे ना वो ख़त्म हो गए। इसके बाद हमने बार्न्स एंड नोबल जाना था। मैंने आपको बताया था कि इस बार मैं वो गलती नहीं करूँगी जो मैंने पहले की थी, क्योंकि लास्ट ईयर ना जल्दी जल्दी में मैं बच्चों की बुक्स ले जाना भूल गई। यहाँ पे समर वेकेशन में ना कोई होमवर्क वगैरह नहीं देते हैं, बच्चों को ईजी रखते हैं। तो मैं क्या करती हूँ कि समर ब्रिज होता है यहाँ पे, लाइक एक बच्चा अगर फोर्थ ग्रेड में जा रहा है, उसने थर्ड ग्रेड के एग्ज़ाम्स दे दिए हैं, तो फिर थर्ड टू फोर्थ ग्रेड के लिए ना एक बुक होती है जिसे समर ब्रिज यहाँ पे कहते हैं, तो वो मैं बच्चों को करवाती थी समर वेकेशन में। तो इस बार इन तीनों बच्चों के लिए मैंने लिया। आयतल और अली के तो ईज़िली मिल गए थे, लेकिन अमान क्योंकि अब हाई स्कूल में जाएगा ना तो उसके लिए बड़ी मुश्किल से ढूंढ के मैंने ली। इंशाल्लाह आने वाली वीडियोस में ना आपको हर चीज़ फिर डिटेल में दिखाऊंगी। अभी तो जाते साथ मैंने पैक कर दी थी बुक्स। और बस यहाँ पे मैं आज का व्लॉग एंड कर रही हूँ। आप लोग अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखें, दुआओं में याद रखें। फिर मिलेंगे नेक्स्ट व्लॉग में। अल्लाह हाफिज़।